हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Mummas and babies में। फ्रेंड्स, आज जो टॉपिक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है late teething, यानी कि बच्चे के दांत देर से आना। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बच्चे के दांत देर से क्यों आते हैं, वो कौन सी एज होती है जिसमें बच्चे के दांत नहीं आते तो वो देर से दांत आना बोलते हैं, इसके क्या क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं, इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो एंड तक देखिएगा और अगर आपने मेरे चैनल Mummas and babies को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल चुके मिल सकें। तो फ्रेंड्स, अब हम आते हैं हमारे टॉपिक late teething, यानी कि बच्चे के दांत देर से आना। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि बच्चे के दांत किस एज में आना सही होता है। तो फ्रेंड्स, छः से दस महीने की एज वो होती है जिसमें ऑन एन एवरेज ज़्यादातर बच्चों के दांत आ जाते हैं और इस एज में ही बच्चों के दांत आना सबसे सही माना जाता है। लेकिन कुछ केसेस में होता है कि बच्चे के दांत छः महीने से पहले भी आ जाते हैं और दस से बारह महीने के बीच आ जाते हैं, तो वो भी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, वो भी बच्चे के दांत सही टाइम पे ही आना माना जाता है। लेकिन छः से दस महीने की वो एज होती है जिसमें एवरेज जो एज होती है उसमें ज़्यादातर बच्चों के दांत उसी एज में आते हैं। अब जिन बच्चों के दांत बारह महीने तक नहीं आए हैं और बारह या तेरह महीने भी निकल गए तब तक बच्चों के दांत आए नहीं हैं और बच्चों के दांत आने के कोई इस तरह के सिम्टम्स भी नज़र नहीं आ रहे हैं, तो फ्रेंड्स उसके बाद जो पीरियड होता है उसमें हम बोलते हैं late teething, यानी कि बच्चे के दांत देर से आना। तो ये क्यों हो सकता है, अब हम जानते हैं इसके कारण कि अगर बच्चे के दांत बारह तेरह महीने तक नहीं आ रहे हैं तो इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके कुछ एक कारण हैं, जैसे कि सबसे पहला कारण तो इसका वंशानुगत भी हो सकता है, यानी कि अगर आपके बच्चे के मैटरनल या पैटर्नल फैमिली में से किसी के दांत पहले बहुत देर से आए हों तो वो भी एक कारण होता है, या पीढ़ी दर पीढ़ी भी ये चीज़ें कई बार चलती रहती है। जैसे कि अगर उसके पापा मम्मा या उनकी फैमिली में किसी और पर्सन के दांत लेट आए हों तो एक पॉसिबिलिटी होती है कि बच्चे के दांत भी देर से आ सकते हैं। दूसरा इसका कारण होता है कि अक्सर ये देखा गया है कि जो बच्चे प्रीमैच्योर होते हैं, यानी कि जो टाइम से पहले जन्म लेते हैं, उनके भी दांत कई बार देर से आते हैं, ऐसा अक्सर देखा गया है। तीसरा कारण इसका ये भी हो सकता है कि अगर बच्चे के अंदर पोषक तत्वों की कमी हो, जैसे कि कैल्शियम, आयरन और ये सब चीज़ों की कमी होती है, तब भी कई बार बच्चों के दांत देर से आ सकते हैं। और चौथा कारण ये होता है कई बार बच्चों के, जैसे बच्चा परेशान रहता है लेकिन हम लोग समझ नहीं पाते, हमें लगता है उसके टीथ आ रहे हैं लेकिन कई बार नहीं आ पाते, तो एक एक इन्फेक्शन या संक्रमण भी इसका एक कारण हो सकता है। ये चार कारण होते हैं बेसिकली जो बच्चों के देर से दांत आने के कारण होते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर बच्चे के दांत देर से आ रहे हैं तो इसके क्या-क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके कई दुष्परिणाम हैं, जैसे कि मान लो अगर आपका बच्चा है उसके बारह तेरह महीने तक दांत नहीं आए हैं तो सबसे पहली प्रॉब्लम तो यही होगी कि बच्चा कोई भी सॉलिड ढंग से नहीं खा पाएगा, क्योंकि सॉलिड खाने के लिए बच्चे को दांत चाहिए, तो बच्चे को लिक्विड डाइट लेनी पड़ेगी। और बारह तेरह महीने के बाद ज़रूरी हो जाता है कि बच्चा थोड़ा सा चबा चबा के खाए।
लेकिन अगर बच्चे के दांत बारह तेरह महीने तक नहीं आ रहे हैं, एक लेट late teething की उसकी प्रॉब्लम हो रही है बच्चे को, तो सबसे पहली प्रॉब्लम तो ये आती है कि बच्चे को सारे जो खाना है वो लिक्विड ही लेना पड़ता है। दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है, अगर बच्चे के दांत लेट से आएंगे, यानी कि बच्चे के दांत देर से आएंगे, दूध के दांत ही, तो उसके फिर बाद में जो नॉर्मल Teething प्रोसेस होता है दूध के दांत टूटने के बाद, तो फ्रेंड्स वो दांत भी फिर उसके लेट ही हो जाते हैं। तो यानी कि उसका Teething प्रोसेस है, जो दांत आने का प्रोसेस है, वो थोड़ा सा लेट हो जाता है। तीसरा इसका दुष्परिणाम क्या हो सकता है, तीसरा दुष्परिणाम ये हो जाता है कि कई बार late teething की बच्चे वजह से बच्चे के दांत टेढ़े मेढ़े भी हो जाते हैं। जैसे कि उसका जबड़ा थोड़ा ऐसा बोलते हैं कि मजबूत हो जाता है और उसके बाद दांत आते हैं जो कई बार टेढ़े मेढ़े भी आते हैं, यानी कि late teething की वजह से दांत टेढ़े मेढ़े भी आ सकते हैं। कई बार ये बोलते हैं कि late teething की वजह से जैसे बच्चे के जबड़े में लग गई या इस तरह के बच्चे को किसी तरह की चोट पहुंच गई, तो एक इन्फेक्शन का खतरा भी late teething की संक्रमण का, यानी कि संक्रमण का खतरा भी एक late teething के कारण बच्चे में कई बार देखा गया है। तो ये late teething के दुष्परिणाम हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपका बच्चा बारह तेरह महीने का हो चुका है और अगर आप में ये चीज़ आपके फैमिली में पहले कभी किसी के हुई नहीं है, यानी कि वंशानुगत नहीं है, तो आपको डॉक्टर को मिलना चाहिए। डॉक्टर से कोई ऐसी मेडिसिन या सॉल्यूशन डॉक्टर आपको देंगे जिससे कि बच्चे के दांत आने का प्रोसेस थोड़ा सा शुरू हो। तो आपके बच्चे के अगर दांत बारह से तेरह महीने तक नहीं आए हैं और फैमिली में ऐसा कोई भी मेंबर नहीं है जिसके दांत देर से आए हों, तो आप डॉक्टर से मिलिए। और अगर फैमिली में ऐसा मेंबर है जिसके दांत देर से आए हैं तो आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम अट्ठारह महीने तक वेट कीजिए, यानी कि सत्रह से अठारह महीने से ज़्यादा आप वेट ना करें। सत्रह अठारह महीने तक भी अगर बच्चे के दांत नहीं आते हैं तो आप डॉक्टर से मिलें। वो किस केस में कि आपके फैमिली में पहले किसी के दांत देर से आए हों। तीसरी चीज़, कई बार क्या होता है कि आ, अगर मान लो बच्चा दांत आने जैसे साइन दे रहा है, तो वो साइन क्या होते हैं जिनसे दांत आते हैं, जैसे कि बच्चे को कई बार लूज मोशंस हो जाते हैं, बच्चे को फीवर हो रहा है, उसके बाद बच्चा रो भी रहा है और फिर भी उसके दांत नहीं आ रहे हैं, तो उस केस में भी आप डॉक्टर से मिलें, क्योंकि हो सकता है बच्चे को संक्रमण हो, आ, उसके दांतों में जबड़े में कोई तरह का इन्फेक्शन हो रहा हो। और तीसरी चीज़, अगर मान लो बच्चा सारी चीज़ें खा रहा है, जैसे कि बच्चे के दांत आते हैं तो बच्चा जनरली घर में कोई भी कचरा या कोई भी छोटी मोटी चीज़ होगी, हर चीज़ को मुंह में देने लगता है, कोई बर्तन, उसके हाथ कपड़ा, जो भी चीज़ आता है वो हर चीज़ को मुंह में देना चाहता है। तो बच्चा इस तरह के सिम्टम्स शो कर रहा है लेकिन उसके टीथ नहीं आ रहे हैं या आपको टीथ दिख नहीं रहे हैं, तो इस केस में भी आप ज़रूरी है कि एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स ये सारी जानकारियाँ थी जो late teething के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी था। हम अगली वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे कि कौन सी एज में बच्चे के दांत, कौन-कौन से दांत आ जाने चाहिए, किस एज से प्रोसेस बच्चे का स्टार्ट हो जाना चाहिए और अगर बच्चे के दांत स्टार्ट हो गए तो उनकी कैसे सफाई करें। तो आप आ, बने रहें हमारे साथ और हमारी अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और वीडियो एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं जल्दी हमारी नई वीडियो के साथ। Bye bye.